फाइनली साल का चौथा पोर्टल आ चुका है, ओपन हो चुका है। आज चार अप्रैल है और आज है फोर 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 पोर्टल। आज के दिन ऐसा क्या होता है कि मैं इतनी ज़्यादा तारीफ़ कर रही हूँ? जी हाँ, आज का दिन बहुत मैजिकल है। चार बज के चार मिनट से ही शुरू हो चुका है। अब ये एनर्जी बारह बजे रात तक रहने वाली है। इस स्पेशल टाइम में आप अपनी किसी भी इच्छा को पूरी करना चाहते हैं, ज़रूर पूरी होगी। कैसे होगी, क्या करना है, सब कुछ बताने वाली हूँ। अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल easy life triple one के ऊपर। आज की वीडियो में आप जानने वाले हैं फोर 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 पोर्टल पर आपको किस तरह से अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए एफर्ट्स लगाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो शुरू करते हैं और जान लेते हैं आपको किस तरह से आज के दिन अपनी इच्छा पूरी करनी है। आज का कोई भी टाइम हो सकता है, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग का जो समय था चार बज के चार मिनट या चार बज के चौवालीस मिनट, वो टाइम ऑलरेडी बीत चुका है। शाम का टाइम बचता है या तो चार बज के चार मिनट पर या तो चार बज के चौवालीस मिनट पर, आप ज़रूर से कीजिएगा। अगर इस टाइम में नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं है, क्योंकि पोर्टल की एनर्जी तो पूरे दिन ही रहेगी। ये तो दो दिन पहले से ही ओपन हो चुका है और इसकी एनर्जी भी शुरू हो गई है। पोर्टल क्या होता है? जब यूनिवर्स में सारे प्लैनेट अनलाइन होते हैं, एक लाइन में आ जाते हैं, उस दिन होता है पोर्टल। उस दिन क्या होता है, यूनिवर्स का कोई एक डोर खुलता है और जब हम उस टाइम पे अपनी इच्छाओं को बोलते हैं, पॉजिटिव वाइब्रेशन देते हैं, पॉजिटिव अफर्मेशन बोलते हैं, तो जो भी हम बोल रहे होते हैं वो यूनिवर्स तक पहुंच पाता है और जब यूनिवर्स तक पहुंच जाता है तो वो चीज़ें बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो जाती हैं। तो आपको आज किसी भी हालत में, चाहे कोई कितनी भी कोशिश कर ले, नेगेटिविटी नहीं फैलानी है। आप जिस भी रिलीजन से हैं, आज आप पूजा करेंगे, आप जिस भगवान को, गॉड, अल्लाह, वाहेगुरु जिसे भी मानते हैं, आज के दिन आपको पूजा ज़रूर करना है। सिंपल सा धूप ही दिखा लो, लेकिन हाँ, परमात्मा के पास पाँच मिनट ज़रूर दो, क्योंकि आज का दिन बहुत खास है। उन्हें ग्रेटिट्यूड करो। आपकी लाइफ में जो भी चीज़ें हैं उसके लिए, जो चीज़ें आ रही हैं वो पॉजिटिव हो, इसके लिए आप एडवांस में थैंक यू बोलिए। इसके अलावा जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी भी ऑस्पिशियस डे पर आपको अपने घर की क्लिनजिंग करनी होती है, स्पिरिचुअल क्लिनजिंग। जैसे आप उपले से कर सकते हैं, कपूर, इलायची, लौंग, ये सारी चीज़ें जला के तेज पत्ता जला सकते हैं और अपने घर में इसका धुआं हर कोने कोने में लगाइए और आपके घर की क्लिनजिंग हो जाएगी, जिससे आपके घर से सारी नेगेटिविटी जाएगी। आपकी लाइफ में किसी भी तरह का ब्लॉकेज है, चाहे रिलेशनशिप से हो, या फिर मनी से हो, हेल्थ वेल्थ एनीथिंग, सारी नेगेटिविटी दूर होगी। अब बात कर लेते हैं आज आप अपनी इच्छा को पूरी कैसे करेंगे। आप किसी भी मंत्र को ले सकते हैं, उस मंत्र को आपको जपना है चार बज के चार मिनट पर या चार बज के चौवालीस मिनट पर। ये मैं उन लोगों को बता रही हूँ जो लोग कर सकते हैं। अगर आप इस टाइम पर नहीं कर सकते तो आप बारह बजे रात से पहले कभी भी कर सकते हैं। आपने मंत्र जाप करना है, उससे पहले आप मेडिटेशन कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे कौन सा मेडिटेशन, आप कोई सा भी मेडिटेशन कर लो। आप जब सर्च करोगे मेरे चैनल पर भी मेडिटेशन वीडियोस हैं, मेरे सेकंड चैनल पर भी मेडिटेशन वीडियोस हैं जिसका नाम है स्काई विंग triple two, तो आप चेक कर लीजिएगा। और जो मेडिटेशन वीडियो आपको सुनने में अच्छी लगे, पीसफुल महसूस करा दे, वही मेडिटेशन आपको कर लेना है। जब आपका माइंड, आपकी बॉडी बिल्कुल पीसफुल हो जाए तब आपको किसी भी मंत्र का जाप करना है। और अगर बात करें कि आपको अपनी विश फुलफ़िल करनी है, अगर आप लाइफ में बहुत सारा धन, बहुत सारी समृद्धि, पैसा, ड्रीम जॉब या किसी भी तरह की जॉब आप चाहते हैं, आप अपनी लाइफ में ग्रोथ चाहते हैं, सक्सेस चाहते हैं, ब्यूटी इन्हेंस करना चाहते हैं, अपने खूबसूरत बाल चाहते हैं, सारी चीज़ों के लिए इस दुनिया में जो भी चीज़ें हैं जो मटेरियलिस्टिक हैं, यहाँ तक कि आप अपनी बॉडी में किसी भी तरह का चेंज चाहते हैं, जैसे आप दुबला होना चाहते हैं, मोटा होना चाहते हैं, एनीथिंग, आप ये सब कुछ मैनिफेस्ट कर सकते हैं, जिसके लिए आपको ग्रीन तारा मंत्र का जाप करना होगा या फिर om Klim krishnaya Namah का जाप करना होगा। अगर आप महिला हैं, पीरियड्स में हैं, तो आप om Klim krishnaya Namah का जाप ना करें, आप ग्रीन तारा मंत्र का जाप कर लें। ग्रीन तारा मंत्र है ओम तारे तू तारे तूरे सोहा, स्वाहा नहीं बोलना है, सोहा बोलना है। इस मंत्र का जाप कीजिए, 108 बार से कम नहीं करना है। आप ज़्यादा कर सकते हैं लेकिन कम मत कीजिएगा। जब भी कीजिए 108 बार करना ही है। जब आप 108 बार का जाप कर लेते हैं, आप जाप करते हुए भी अपने उस इच्छा को सोचिए कि मेरी वो इच्छा पूरी हो गई है। और ये वन टाइम मैनिफेस्टेशन है, आप एक दिन इसे करके अब let go कर दीजिए, छोड़ दीजिए, पूरी तरह से भूल जाइए किस चीज़ के लिए मैंने मंत्र जाप किया था पोर्टल वाले दिन। यकीन मानिए गाइस, आपकी वो इच्छा आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट होके तुरंत आ जाएगी। जैसे ही आप let go करोगे वैसे ही वो इच्छा पूरी होगी। करके देखिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और इस तरह के वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और उससे भी ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और वो लोग अपनी इच्छा के लिए ये सारी एक्टिविटी कर पाएँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मुझसे पर्सनली कनेक्ट होने के लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी है स्काई विंग्स triple two, वहाँ फॉलो कीजिए और मुझसे कनेक्ट हो जाइए। अपने बैड कर्मा को हील करने के लिए अपनी छतों पर चिड़ियों को दाना या रोटी ज़रूर ऑफ़र करें। जब वो खाएंगी आपका कर्मा हील होना शुरू हो जाएगा। So God bless you and thanks for watching. Radhe Radhe.